भाई आज के टाइम पे दस हजार के नीचे एक बेस्ट फोन ढूंढना उतना ही मुश्किल हो गया है जितना कि आज के टाइम पे गर्लफ्रेंड बनाना। लेकिन हमने थोड़ा बहुत रिसर्च करके सारे ऑप्शन में से बेस्ट ऑप्शंस को साइड में करके चार फोन्स की लिस्ट बनाई है जो कि दस हजार के नीचे अभी के टाइम पे बेस्ट फोन्स है। और इन चारों फोन में से तीन फोन ऐसे हैं जिनमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है और दो फोन ऐसे हैं जो कि कैमरा में काफी बेस्ट है और एक फोन ऐसा है कि भाई जिसको जितना भी यूज कर लो उसकी बैटरी कभी खत्म नहीं होती,
चल झूठा।
मतलब खत्म होती है लेकिन जल्दी खत्म नहीं होती, वरना तुम लोग कमेंट में गालियां देने लग जाओगे कि भाई ऐसा फोन आज तक बना ही नहीं। खैर अपने लिस्ट के सबसे पहले फोन की बात करते हैं जो कि है Realme Narzo 50, जिसमें 6.6 इंचेस का एक FHD plus LCD display मिलता है।
भाई तूने तो बोला था कि तीन फोन एमोलेड डिस्प्ले वाले होंगे।
हाँ तो मैंने तीन बोले थे ना, ये चार फोन की लिस्ट है तो एक तो एलसीडी पैनल वाला होगा और ये वही फोन है। लेकिन ये फोन ना 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और ये एक एडप्टिव रिफ्रेश रेट है, मतलब आपकी यूज के हिसाब से 30 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज तक इसका रिफ्रेश रेट स्विच होता है, जिससे बैटरी काफी ज्यादा सेव होती है। और इस फोन के परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी सिक्स प्रोसेसर मिलता है जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है। अब यहाँ पर आप हाई ग्राफिक में गेमिंग कर सकते हो, लेकिन वो दोस्तों के साथ टाइम पास वाली, वरना ये मत सोच लेना कि भाई कॉम्पिटिटिव लेवल की गेमिंग कर पाएंगे। और साथ में जो भी आपके हेवी टास्क रहते हैं, आपके जो डेली यूज रहता है वो आराम से हो जाएगा। और ये फोन थोड़ा सा पुराना है तो Android 11 out of the box मिलता है, लेकिन इसमें आपको एंड्रॉइड 12 का अपडेट भी मिल जाएगा। बैक साइड में तीन कैमराज है, 50 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel, जिससे टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में रिकॉर्ड कर सकते हो। अपने सेल्फी लवर्स भाइयों के लिए और सिस्टर्स के लिए 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो प्राइस के हिसाब से बहुत ही सही कैमरा आपको इसमें मिल जाता है। पांच हजार एमएच की बैटरी, 33 वोट का चार्जर है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। और इस फोन के प्राइस की बात करें तो four GB plus sixty four GB variant आपको दस हजार रुपए का मिल जाता है। अब ऐसा नहीं कि हर तरह से ये फोन परफेक्ट है, इसमें कुछ कमियां नहीं है, कमियां हर फोन में होती है। इस फोन की कमियों की बात करते हैं, सबसे पहली कमी कि ये फोर जी फोन है। अगर आप ऐसे बंदे हो कि भाई एक फाइव जी फोन देख रहे हो, वैसे दस हज़ार के नीचे कोई फाइव जी फोन आता नहीं, लेकिन हाँ आपकी रिक्वायरमेंट है तो ये क्या हमारे लिस्ट के चारों फोन भी आपके लिए नहीं है। और दूसरी कमी, इसमें जो डेप्थ सेंसर आता ना वो बिल्कुल ही बेकार है। अगर वो पचास हज़ार का फोन भी हो ना उसमें भी डेप्थ सेंसर बिल्कुल ही बेकार होता है, तो ये दूसरी कमी। और लास्ट तीसरी कमी, स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलते, तो हाँ ये तीन कमियां हैं, लेकिन इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती, तो दस हजार के नीचे ये काफी बेस्ट ऑप्शन है। बढ़ते हैं अपने लिस्ट के दूसरे फोन की तरफ जो कि है Samsung F22। ये F23 नहीं है। इस फोन में 6.4 इंचेस का एक HD plus super AMOLED display मिलता है। अब आप बोलोगे कि भाई ये तो एच डी प्लस वाला है, तो हाँ एच डी प्लस है, लेकिन सुपर एमोलेड भी है। F H D plus I P S L C D के बजाय H D plus super AMOLED मुझे लगता है कि थोड़ा सही रहेगा, क्योंकि सुपर एमोलेड की क्वालिटी आप जानते हो कैसी होती है। साथ में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, तो एमोलेड दे दिया। यहाँ पर सैमसंग ने काफी अच्छी चीज कर दी, लेकिन एक जो बेकार चीज लगी ना जिसकी वजह से इसको लेने का मन आपका ना करे, वो है नॉच डिस्प्ले। अभी के टाइम पे नॉच डिस्प्ले ना बहुत ही बेकार लगता है, तो इस चीज को थोड़ा सा देख लेना। और परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का हीलियो जी एटी प्रोसेसर मिलता है, जो कि अगेन एक गेमिंग प्रोसेसर है। लेकिन यहाँ पर भी एक्सपेक्ट मत करना कि भाई हम यहाँ पर ऐसे फाड़ू गेमिंग करेंगे, नहीं, दोस्तों के साथ टाइम पास के लिए सही है और साथ में हेवी टास्क डेली यूज आप काफी हद तक कर सकते हो। ये भी फोन थोड़ा सा पुराना है तो Android 11 out of the box मिलता है, एंड्रॉइड 12 का अपडेट मिल जाएगा। कैमरा के लिए ना ये फोन काफी सही है, आपको बैक साइड में चार कैमराज मिलते हैं, जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, बाकी 8 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel, और जिससे 1080p 30 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो। और अपने सेल्फी लवर्स भाइयों के लिए 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया है। तो जैसे कि इंट्रो में कहा था कि भाई दो कैमरा फोन्स होने वाले, तो ये उनमें से एक है। कैमरा के लिए कोई फोन देख रहे हो तो ये काफी सही रह सकता है। सैमसंग लवर्स को मुझे लगता है कि काफी ज्यादा पसंद आएगा। और साथ में मैंने एक और बात कही थी कि भाई एक ऐसा फोन बताऊंगा जिसकी बैटरी जल्दी खत्म नहीं होती, तो छह हजार एम एच की बैटरी इस फोन में मिलती है, जिसका बैकअप आपको दो दिन तक आराम से मिल जाएगा। लेकिन भाई जितना इसका बैकअप सही है ना, उतनी घटिया इसकी चार्जिंग स्पीड है। आपको 15 वॉट का चार्जर मिलता है, तो 15 वॉट के चार्जर से इस फोन के बैटरी को चार्ज करने जाएंगे तो दो ढाई घंटे तो इसे में बर्बाद होने वाले हैं। और बाकी सारी चीजों की बात करें तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, four GB plus sixty four GB variant आपको साढ़े दस हजार रुपए का मिल जाता है। इस फोन की भी कमियों पे नजर डालते हैं। सबसे पहले कमी की ब्लोटवेयर एप्स है जिनको अनइंस्टॉल किया जा सकता है बड़ी आसानी से, और दूसरी कमी की यहां पर आपको डिसेंट गेमिंग परफॉर्मेंस मिलती है, जैसे कि मैंने शुरुआत में कहा था दोस्तों के साथ टाइम पास के लिए सही है। और तीसरी कमी कि इसका कैमरा ना लो लाइट में थोड़ा अच्छा परफॉर्म नहीं करता। अब इसकी प्राइस भी देख लो ना, दस हजार का फोन है। और तीसरी कमी की बात करें तो यहां पर आपको ईएमएमसी की स्टोरेज मिलती है, यूएफएस की होती ना तो बहुत ज्यादा सही रहता। और लास्ट कमी, शुरुआत में मैंने कहा था कि नॉच डिस्प्ले मिलता है, जिसकी जगह पंच होल होता तो और चार चांद लग जाते भाई इस फोन में। अपनी लिस्ट का जो तीसरा फोन है ना, जब वो लॉन्च हुआ था काफी ज्यादा पॉपुलर था और बारह हजार के ऊपर मिलता था, लेकिन अभी दस हजार रुपए का मिलता है, जो कि है Moto g31। इस फोन में 6.4 इंचेस का एक एमोलेड डिस्प्ले मिलता है और यहां पर एफ एच डी प्लस है, एच डी प्लस नहीं है, चिंता मत करो। लेकिन एक कमी इसमें भी है, 60 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है, 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज नहीं है, तो इस चीज का ध्यान रखना। और जब नजर डालते हैं इस फोन के परफॉर्मेंस के ऊपर तो मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर मिलता है, जो कि अगेन गेमिंग प्रोसेसर है। मीडियम सेटिंग में गेमिंग, थोड़े बहुत हेवी टास्क आपके डेली यूज में दिक्कत नहीं आती। और थोड़ा सा टाइम हो चुका है इसको भी लॉन्च हुए, तो उस टाइम पे एंड्रॉइड 11 के साथ लॉन्च हुआ था, एंड्रॉइड 12 मिल जाएगा जैसे कि मैं कहता हूं हमेशा। बैक साइड में तीन कैमराज है, 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel, 1080p 30 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो, 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, 5000 एमएएच की बैटरी है। और मोटो की जो हमेशा परंपरा और प्रतिष्ठा अनुशासन रहती है वो है स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस अपने सारे फोन्स में, तो यहाँ पर भी आपको near to stock Android experience मिलता है। लेकिन इसी के साथ एक चीज उतनी बेकार लगी वो है रियर साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर, बहुत ही पुराना लगता है, साइड माउंटेड होना चाहिए था।
और लास्ट में इस फोन की प्राइस की बात करें तो four GB plus sixty four GB variant आपको मिल जाता है दस हजार पांच सौ रुपए का। और इस फोन की कमियों की बात करें तो सबसे पहली कमी सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, नाइंटी हर्ट्ज वन ट्वेंटी हर्ट्ज होना चाहिए था। और ई एम एम सी की स्टोरेज यहाँ पर भी मिलती है, यू एफ एस की नहीं है। और इस फोन में आपको मिलता है सिंगल स्पीकर। अगर आप म्यूजिक सुन रहे हो या फिर वीडियो वगैरह देख रहे हो, मूवी वगैरह देख रहे हो, इसके फोन के स्पीकर के ऊपर थोड़ा सा एक्सपीरियंस खराब हो सकता है क्योंकि आवाज थोड़ी सी कमी आएगी। तो अब बढ़ते हैं अपने लिस्ट के लास्ट फोन की तरफ, जो कि एमोलेड डिस्प्ले के साथ तो आता है, साथ में जो मैंने बोला था कि दो बेस्ट कैमरा फोन्स होने वाले, तो ये दूसरा फोन है बेस्ट कैमरा वाला, और वो फोन है Infinix note 12। अब इन्फिनिक्स ब्रांड का नाम सुनने के बाद काफी सारे लोग ये बोलेंगे
है भाई ये इन्फिनिक्स का फ़ोन हमें तो बिल्कुल भी पसंद नहीं, बिल्कुल ही बेकार ब्रांड है।
अब हो सकता है कि ज्यादा लोगों को इस ब्रांड के ऊपर ट्रस्ट ना हो, लेकिन ये एक ऐसा ब्रांड है कि भाई कुछ अच्छा ट्राई कर रहा है, मार्केट में कुछ अच्छा लाने की कोशिश कर रहा है, और ये फोन उसी में से एक फोन है Infinix note 12। इस फोन में 6.7 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले, और चिंता मत करो एफ एच डी प्लस रिजोल्यूशन वाला है। और यहाँ पर भी एक कमी सिक्सटी हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है, नाइंटी हर्ट्ज या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं है, लेकिन वन एटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है और थाउजेंड नीट्स की ब्राइटनेस मिलती है, तो धूप में जाओगे तो आपको विजिबिलिटी की दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आती। और परफॉर्मेंस की बात करें तो मीडियाटेक का हीलियो जी एटी एट प्रोसेसर मिलता है, साथ में एंड्रॉइड 11 आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है, एंड्रॉइड 12 का अपडेट मिल जाएगा। बैक साइड में इस फोन के तीन कैमराज है, 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल, और साथ में इनका एआर लेंस मिलता है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों कैमरा से आप 2K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। पांच हजार एम एच की बैटरी और 33 वॉट का चार्जर मिलता है, बैकअप चार्जिंग स्पीड दोनों सही है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। और इस फोन के प्राइस की बात करें तो four GB plus sixty four GB variant आपको साढ़े दस हजार रुपए का मिल जाता है। लेकिन इसकी भी कुछ कमियां हैं, उनके ऊपर नजर डालते हैं। सबसे पहली कमी जिसकी वजह से मुझे लगता है कि इनके स्मार्टफोन ना जितने बिकने चाहिए उतने बिकते नहीं, वो है इनके यूआई में बग्स, जिसकी वजह से ना काफी ज्यादा एक्सपीरियंस खराब हो जाता है। और दूसरी कमी डिसेंट स्पीकर है, स्पीकर की क्वालिटी आपको इतनी पसंद नहीं आएगी। और तीसरी कमी सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज या फिर नाइंटी हर्ट्ज होना चाहिए था। और लास्ट कमी यहाँ पर भी नॉच डिस्प्ले मिलता है, पंच होल होता तो बहुत सही लगता फोन। तो भाई ये थे चार फोन जो कि दस हजार के नीचे अभी के टाइम पे काफी सही फोन है। इनमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। हाँ, बस याद रखना कि फाइव जी फोन नहीं है, फोर जी फोन है सारे, तो फाइव जी आपकी सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो इनके साथ जा सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।